हेलो लवली लेडीज़, चलिए आज karwachauth की पूजा के लिए हम feekimathari बनाते हैं। उसके लिए हमने 2 कप मैदा ले लिया है और साथ ही में हमने मोयन देने के लिए 1/2 कप desi ghee का इस्तेमाल किया है। और हम 1 कप वाटर लेंगे और सबसे पहले हम मैदा में मोयन को अच्छे तरीके से मसल मसल कर लगा देते हैं ताकि इक्वल मिल जाए। और आप इस तरीके से आप मुट्ठी बनाकर देख लीजिए, अगर बाइंड हो रही है इसका मतलब आपका मोयन सही से लग गया है। और पानी को आपने एक साथ नहीं डालना है, हम थोड़ा-थोड़ा डालकर एक टाइट डो तैयार करेंगे। और अगर आपने एक साथ पानी को डाल दिया तो आपका आटा ढीला हो जाएगा और mathri अच्छी नहीं बनेगी। ये देखिए हमने एक टाइट डो लगा लिया है और बिल्कुल टाइट है ये। अब हम क्या करेंगे, हम इसको, अ, ढक देते हैं और 5 मिनट रेस्ट करने देते हैं ताकि ऑयल अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाए। देखिए इसमें 1/4 कप पानी का इस्तेमाल हुआ है, ज़्यादा पानी बिल्कुल नहीं डालना है। इधर हमने गैस ऑन करके कढ़ाई में ऑयल डाल दिया है, गरम करने रख दिया है। और साथ में हम क्या करेंगे, अब इसको चेक कर लेते हैं हम डो को। आ, जी बिल्कुल रेडी है ये। और अब इसको 2 पोर्शन में हम डिवाइड कर देते हैं और एक बार फिर से इसको मसल लीजिए, अच्छे से मसल लीजिए। और मसलने के बाद इसको इस तरीके से हाथ से प्रेस करके फ्लैट कर दीजिए। अब एक रोलिंग बोर्ड ले लीजिए और उस पर इसको रख दीजिए। आपको प्लोथन या फिर एक्स्ट्रा ऑयल लगाने की कोई ज़रूरत नहीं। और इसको एक बड़ी चपाती के आकार का बेल लीजिए, अच्छे से इसको फैला दीजिए। और अब हम क्या करेंगे, एक हमने इस तरीके से डिब्बे का ढक्कन ले लिया है, उससे हम इसको कट करेंगे क्योंकि feekimathari, अ, इक्वल साइज़ की ही होती है और थोड़े बड़े साइज़ की होती है। जे ये देखिए हमने जो चपाती बेली थी उसमें ये 3 mathri निकल आई हैं और ये एक्स्ट्रा, अ, आटा हम हटा देंगे, इसको फिर से हम काम में लेंगे। देखिए इसकी मोटाई हमने इतनी रखी है, ये थोड़ी मोटी ही होती है। अब हम एक फोक की मदद से, अ, इनके, अ, पूरे राउंड पे हम इस तरीके से डिज़ाइन बना देंगे।
आप मार्केट में देखते हैं ना कि feekimathari पे इस तरीके से पैटर्न बना होता है। हम फोक की मदद से इसको बना देंगे और फोक की मदद से हम इसको देखिए प्रिक भी कर देंगे इसको। और mathari को प्रिक करना बहुत ज़रूरी है, वरना ये पूरी की तरह फूल जाएगी। और प्रिक कर देंगे तो ये अंदर से भी अच्छे तरीके से सिकेगी। सारी mathari हमने इस तरीके से बेल कर तैयार कर ली है। इधर हमारा ऑयल भी गर्म हो गया है। चलिए इसको चेक करते हैं। ये थोड़ा सा हमने मैदा लेकर डाला, ये एकदम से ऊपर आया, इसका मतलब हमारा ऑयल बिल्कुल अच्छी तरीके से गर्म हो गया है। ये देखिए बबल्स भी उठने लगे हैं। इसको तो निकाल दीजिए और अब अपनी जो mathari है आप इसमें डाल दीजिए। और एक बार अगर आपने ऑयल गरम कर लिया ना, फिर आप फ्लेम को लो कर दें बिल्कुल, क्योंकि mathari बनाने में बहुत पेशेंस चाहिए होता है। अगर आप फटाफट निकाल देंगे तो वो बिल्कुल ढीली रहेंगी, पूरी की तरह ढीली हो जाएंगी। तो हमें क्रिस्पी चाहिए और ऐसे साइड पलटते रहें। और देखिए ये जो नीचे चली गई है इसका मतलब सिक गई है। कितना अच्छा कलर आया है, यही कलर हमें चाहिए। देखिए गोल्डन एंड क्रिस्पी। और एक पेपर नैपकिन लेकर आप उस पर इसको निकाल लीजिए ताकि एक्स्ट्रा ऑयल उसका पेपर एब्जॉर्ब कर लेगा। ये देखिए कितना अच्छा टेक्सचर, कलर बिल्कुल मार्केट जैसा आया है ना। क्रिस्पी भी उतनी ही है क्योंकि हमने इसको मोयन बहुत अच्छा दिया है। अब दूसरा बैच भी आप इसी तरीके से सेक लीजिए। मेरी कढ़ाई इतनी है कि एक बार में तीन ही आ रही हैं। आप अपनी कढ़ाई के हिसाब से कम या ज़्यादा एक बैच में सेक सकते हैं। और इसको पलट दीजिए, देखिए कितना अच्छा ये पैटर्न आया है, बिल्कुल मार्केट जैसा। अच्छा, आप बताइए आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ पसंद आ भी रही हैं या नहीं, क्योंकि आप लोग कमेंट लाइक कुछ नहीं करते हैं, तो प्लीज़ कमेंट में हमें बताइए। और अब हम व्रत में फीकी और मीठी mathari दोनों बनती हैं और नेक्स्ट रेसिपी हम मीठी mathari की लेकर आएंगे। और व्रत के बाद आप feekimathari को केरी के अचार के मसाले के साथ खाएं और चाय साथ में लें, मज़ा आ जाएगा, बहुत अच्छी लगती हैं उसके साथ। देखिए ये हमने सारी करीब ये 250 ग्राम मैदा में 9 बन गई हैं। तो चलिए अब इसको सर्व करते हैं।
बहुत क्रिस्पी बनी है ये। आप साइज़ इसका इससे भी बड़ा कर सकते हैं। एक मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए कितनी लेयर्स आई हैं, कितनी खस्ता बनी है ये। और ठंडा होने पे आ, बिल्कुल क्रिस्पी हो जाती है ये। थोड़ी देर इसको ठंडा होने दें, फिर कंटेनर में भर के रख लें। और इसको आप दो से तीन दिन पहले भी बनाकर रख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, मीठी मच्छी के साथ।
Wanna do is be with you, always be the light things on you.